हेलो गाईज स्वागा थे आपका मेरे यूट्यूब चेनल माइक्रो ओनलाइन सेर्विस आश्टा में आज मैं आपको पूरी ओनलाइन की जानकारी दूँगा जैसे SSC का एक भरती निकला बंपर भरती है दोस्तों इसके लिए आप मेरे साथ पूरो वीडियो में बने रही है मैं कम्प्लीट चनकारी आपको सारी चीजे बताऊंगा सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा SSC कमबाइन ग्रेजेट लेवल के एक पोस्ट निकलिए SSC का मतलब क्या है यह समझ लीजे स्टाफ सेलेक्शन कमिशन इसमें आपको जो है CGL ग्रेजेशन लेवल पे जो प जो है फीस जो आपको अगर कोई रह जाता है काटने से तो उसके लिए 9-10-2022 की डेट इसमें दिया गया है और इच आलान के द्वारा अगर आपका पेमेंट रह जाता है तो 10-10-2022 तक आप इच आलान कर सकते हैं दोस्तों आगे चलते हैं आपका जो है एक्जाम जो इस्ट्रक्शन दिया गया है जेनरल ओबीसी और इडव्लियोस इन सब के लिए आपको जो है सो रुपे का आपका चार्जस कटेगा स्टी सी और पीज यानिकी विकलान के टेगरी इसके लिए कोई फीस नहीं है दोस्तों आपको जीरो फीस रहेगी जो ओनलाइन चार्जस जहां सा आप भरवाते हो या फिर आप स्वयम कर लेते हो तो आपको कोई फीस नहीं देने पड़ेगी और अगर आप सेकंड टाइम में आपको एक बार क्रेक्शन हो गया और दूसरी बार फिर से आपको कर्रेक्शन करवाना आपके फम में तो आपको 500 रुपे का पैक करना रहेगा चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं अब यहां पर आपको मैं बताने जा रहा हूं एज का एक एक 2022 एक जनवरी 2022 को आपकी उम्र 18 साल की होनी चाहिए यह इसकी गाइडलाइन दी गई है ऐसे सी गिए ठीक है 18 साल से 27 से 32 तक याने की दो चीज ऐसी दी गई है आपको यह पोस्ट वाइस आपको पूरी डीटेल है दोस्तों मैं आपको सारी जो पोस्ट हैं उन सबकी डीटेल आपको बता रहा हूं चली कंबाइंड ग्रेजुएट लेवल CGL वेरियस पोस्ट इसमें दिया गया है 20,000 के अप्रॉक्स आपकी टोटल पोस्ट रहेगी फिर से बता देता हूं टोटल पोस्ट आपकी जो है 20,000 के अप्रॉक्स रहेगी ठीक है इसमें सभी पोस्ट में ग्रेजुएशन आपको क मुकल सरी रहेगा आगे चलते हैं जो पोस्ट दी गई है वो डिपार्टमेंट वाइस अलग-अलग पोस्टिंग है आप उसकी पुरी डिस्किप्शन उससे सुनिए हैं सबसे पहले है इंडियन ऑडिट एंड अकाउंट डिपार्टमेंट अंडर C&AG ठीक है यह से 30 साल की उम्र रखी गई है ऑगे चलते हैं सेंत्रल सेकूर्यूर्टी सर्वीश सअसिस्टन ऑफिसर बैसल डिग्रीमागी गई है बीच से 30 साल की कुष्णी गई इसमें इंटेलियन्स ब्योर चिया बियो यह पोस्ट एप सभी लोग जानते हैं आई बी के बारे में तो इसमें असिस्टन सिलेक्शन ऑफिसर की जो है पोस्टिंग है ग्रेजुएशन इसमें कमपुल्सरी रहेगा 18 से 30 साल की उम्र लिए गई है मिनेस्ट्री ओफ रैलवे असिस्टन सेलेक्शन ऑफिसर यह पोस्ट का नाम रहेगा आपका इसके बाद गेजुएशन कमपुल्सरी है इसमें इसके बाद 20-30 साल तक की उम्र आपकी लिए गई है इसमें मिनिस्ट्री ओफ इंटर्नल अफियर्स असिस्टन सेक्शन ऑफिसर बैसलर डिग्रियन इस्ट्रीम यह निए ग्रेजुएशन आपको कमपुल्सरी 20-30 साल की उम्र मंगी गई है दोस्तों अगर मेरे चनल को आपने अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर दिए ताकि मैं अगला वीडियो आप तक पहुचा सकूँ हर एक पेकेंसी के आपको वीडियो भी आएगा और उसके बाद में कुछ समय बाद मैं आपको कम्प्यूटर की सारा जितना भी कुछ रहता है शुरुवाद से लेकर के एंडिंग तक का कम्प्यूटर का हर एक चीज पार्ट के बारे में भी हर एक चीज के बारे में पुरा आपको मैं online ही पढ़ाऊंगा तो जिन लोगों ने मेरे वीडियो को सब्सक्राइब नहीं किया है वो प्लीज सब्सक्राइब कर दीजे और आगे इसे forward भी कीजे तकि जो नए student है जन्हें इन सब चीजों की जरूरत हो वो अपडेट भी होते रहें प्लस प्री में आपको education भी मिलती रहें तो चलिए दोस्तों आगे की post मैं आपको बता रहा हूँ ए एफ एच्क्यू यह आपका जो है department रहेगा असिस्टेंट सेक्षन ओफिसर यह जो है आपका post का नाम बेचलर डिग्री याने graduation मांगा गया है 20-30 साल के उम्र है Ministry of Electronic and Information Technology असिस्टेंट सेक्षर ओफिसर ठीक है यह आपके post का नाम graduation of compulsory है 18-30 साल के उम्र रखी गई है असिस्टेंट यहाँ पर दो है ministerial department and organization यह आपका department है assistant के नाम के एक समय पोस्ट है graduation compulsory 20-30 साल के उम्र है अगला assistance section department आपका यही रहेगा इसी के अत्तरगत assistance section officer graduation compulsory 18-30 साल के उम्र है cvdt यह आपका department रहेगा inspector of income tax income tax से कौन बापकेप नहीं है आप सभी जालोग जानते ही है और भली भाती परीचित भी है ठीक है यह बहुत अच्छी पोस्ट भी है इसमें भी graduation मांगा 18-30 साल की उम्र ली गई है अब दोस्तों इसमें बहुत सारी अलग-अलग पोस्ट देगी इन सब के लिए आपको graduation और 18-30 साल की उम्र का detail है अब आगे आपको यह सारी चीश समझा देता हूं है इस्पेक्टर ओफ CGST एन सेंट्रल एक्साइज अब एक्साइज डीट्यू के बारे में आप सब जानते ही यह लग-बग-बग इस्पेक्टर ओफ प्रिवेंट आफिसर यह भी है उसी के अंदर यह आपकी जो है वालिफिकिशन यह लेगा इस्पेक्टर और एक्जामीनर रहते हैं बड़ी बड़ी पोस्ट की जो एक्जामीनर होते हैं यह उनी की पोस्ट है चलिए आगे बढ़ते हैं डिरेक्टर ओफ इंफॉस्मेंट डिपार्टमेंट ऑफ रवन्यू के बारे माँ जानते हों उसमें असिस्टर इंफॉस्मेंट अफिसर यह आपके पोस्ट का नाम रहेगा इसके बारे में कौन नहीं जानता सी इसमें आपको सब इंस्पेक्टर के पोस्ट रहेगी इसमें बैसलेर डिग्री मांगा है 18-30 साल के उम्र इसमें इसमें इंस्पेक्टर की जो है पोस्ट है इंडियन कोस्गार्ड असिस्टेंट शुपर विंडिन के नाम की पोस्ट रहेगी इसमें असिस्टेंट की पोस्ट है नेशनल कंपनी लॉग अपिलियेट और ट्राइब इनिट एंसी ल ए टी असिस्टेंट के नाम की पोस्ट है नेशनल वुमें राइट कमिशन एनेच आरसी रिसेट असिस्टेंट यह आपका जो पोस्ट नाम रहेगा बेचलर ग्रेजियोसन इसमें डिग्री मांगा गया है अथारा से तीस साल के उम्र रहेगी ओफिस अफिस अंडर सी एन जी फिर से समझ लिए ओफिसेस अंडर सी ए इसके अंदर एक और पोस्ट रहे है नेशनल इंवेस्टिकेशन एजनसी आप इसके बारे में बच्छा से जानते हैं आए इसमें जो है सब इंस्पेक्टर एसाई की पोस्ट रहेगी आगे बढ़ते हैं स्टेटिक एंड प्रोग्राम इंप्लिमेंटेशन यह आपका जो है डिपार्टमेंट रहेगा जुनियर स्टेटिकल ऑफिसर यह आपकी पोस्ट का नाम ग्रेजवेशन मांगा गया है अब इसमें आप थोड़ा सा समझ लीजिए थोड़ा सा अलग कुछ चीज़े मांगे गई है ग्रेजवेशन और एनी स्ट्रीम याने कि आपको किसी भी एक सब्जेक्ट से ग्रेजवेशन तो है अगयाँ मैच सब्जेक्ट इन बारवी स्टेंडर आपको होना चाहिए बैशलरघ्र ग्रेजेवेशन आपका जू यह वो भी होना चाहिए लेकिन सब्जेक्ट जो है आपका इस्टेटिक रखा गया 18-32 साल की उम्रे रख़ी गई इसमें राइस्टार जनरल अप इंडिया यह आपका जो है डिपार्टमेंट रहेगा स्टेटिकल इन्वेस्टिगेटर स्टेटिकल इन्वेस्टिगेटर ग्रेट टू यह आपकी पोस्ट का नाम रेजोशन इसमें लिया गया करने स्टेटर इसमें पारटमेंट रहेगा इसमें अपका कमपल्सरी 18-18 साल की उम्रेए इसमें भी ऑडिटर की पोस्ट है इसमें इसमें यह दोनों चीज़े रहेगे वीडियो के साथ बांत तक बने रही है दोस्तों सारी चीज़े आपको completely बताऊंगा मैं offices under C and AG इसमें accounted की post है age living आपकी जो है 18-18 साल की रहेगी ministry of department account and junior counted इसमें भी आपका graduation complete चाहिए 18-18 साल की उम्र मांगे गई है ministry of electronic and information technology senior secretary assistant upper division clerk यह आपकी जो पोस्ट का नाम रहेगा इसमें graduation complete मांगा गया 18-17 साल की उम्र है central government office ministries and then CS के address यह है आपका department रहेगा और यह आपकी जो है post रहेगी post का नाम सुन लिए senior secretary and assistant upper divisional clerk graduation compulsory 18-17 साल की उम्र रखी गई है CVDT जो आपका जो है डिपार्टमेंट रहेगा टेक्स असिस्टेंट टेक्स के बारे को नहीं जानता ग्रेजियोशन कंपल्सरी 18-17 साल की उम्र है CBIC इसमें भी आपको जो है टेक्स असिस्टेंट की पोस्ट है graduation compulsory है 18-17 साल की उम्र रखी गए Central Bureau of Narcotics फिर Narcotics का एक इसमें आया सब इंस्पेक्टर का इसमें graduation compulsory मांगा गया 18-17 साल की उम्र रखी गएगी दोस्तों वीडियो पसंद आए तो like share जरूर करें क्योंकि अगला जो है जो भी वेक्ति जिन्हें इन सक चीजों की information नहीं पहुचती है मेरे इस वीडियो के थुरू उस वेक्ति तक कमसा कम